मानाव की जो है हत्या करके ये बन रही है बलात कारियों का साथ दे करके बन रही है ये गोमोत्रु पीने और पिलाने वाली सरकार है गोबर खाने और गोबर खिलाने वाली सरकार है इंसान को इंसान से जानवर बनाया जा रहा है तो और किसकी सरकार बात करोगी पूरे वर्ल् मुख्यमंत्री बने हो पड़ा लिखा विवाग जाना चाहिए ता अंदर लेकिन नांगा और नांगो बाबाओ को ले गए अरे क्या मैसिज देना चाहते हैं देश को आज बेहन बेटियों की इज्जत लूट रहे हैं उसी से समझ लो कब जागो के मेरे बहुजनों और जो 131 सांसाद विदायक आज है ना वो लोग ही लालच में आकरके अपने हमारे बारत संविधान की कसम खा करके धोका दे रहें बाबसाब को भी मैं तो यह कहता हूं बहुजनों निकलो मकानों से जंग लड़ो इन बेइमानों से और इन पर जहां भी मिले यह सांसाद अपने भी लालची इन पर भी लट पर सादो आज हमारी बारी है तो बेटा कलकु तुमारी भी बारी होगी आज तुम मलाई मार रहे हो कलकुत्ते की तरह तुम भी मारे जाओगे अरे मायवती जी जो है वो तो माया की गुलाम है उसके हाथ में तो माया पढ़ गई है वो तो उसके उ होगी यह नहीं कोई फरक नहीं है दिल में लाव दिल में कौन रहा तुमारी जबान जबान तो जिदर को चलेगी उदर को फिसल जाएगी अपने आपको जब सभालोगों देश को जंतों को मानावतो को संजोगे गोबर खाने और गोवर खिलाने वाली सरकार है इंसान को इंसान से जानवर बनाया जा रहा है तो और किसकी सरकार बात करोगे जो मानावता की बात करता है हम से उसकी बात कीजिए वाई साब हम इंसान हैं, इंसानियत का पैगाम लेके दोड़ते हैं, इंसानियत की बात करते हैं, बाबा भीमरा अंबेड करने, अपने बच्चे कुर्बान कर दिये, माना होता के लिए, OBC को हग अधिकार सबसे जादे दिलाने के लिए, समझे, हम बाबा साहब को मानते हैं, और बाबा करके, जब आप पीछे जाएंगे 1947 में, पंडित जवारलाल नहरू ने अपना प्रोग्राम किया, और उसमें कह दिया, कि अब हम दिन निकल गया, हम आजाद हो गए हैं, अंग्रे चले गए हैं, लेकिन उस टाइम पे क्या हुआ है, ट्रांसपर ओपावर हुई है, अब ब् रहमनों ने अपने हाथ में ले ली, और कितना दो परसेंट, तीन परसेंट लोगों ने, इवियम के चुनाव कर दो, पूरे वर्ल्ड में नहीं होता इवियम से चुनाव, बैलट पेपर से करा दो, फिर पता चल जाएगा सत्ता किसकी आती है, गुमराहियत को बाबा साब क समविधान को जोंचा की अटाने की बात कर रहे हैं न, इन लोगों को ये देखना होगा, कि बाबा साब के समविधान की शपत लेकर के ही तुम इस मुकाम पे बैटे हो, तुमारे बाप ने सत्ता नहीं दे दिये, ये बाबा साब नहीं देन है, जो आप तुम परदान मंत् बने हो, समझे, आज तुम उसी समविधान को बदलने की बात करते हो, यानि, उसी की डेंटिंग पेंटिंग करके हम लोग उसे फॉलो कर रहे हैं, अपनी सत्ता बरकरार कैसे रहे, स्टी गुलाम कैसे हो, ये सामन्त वारी वियवस्था ला रहे हैं, वो सिंगूल देखा न लेकिन नांगा और नांगो बाबाओं को ले गए, अरे क्या मैसिज देना चाहते हैं देश को, आज बेहन बेटियों की इज़्जत लूट रहे हैं, उसी से समझ लो, कब जागो के मेरे बहु जनो, तब तो जागदाओ, अब तो आखे खोल लो, कब खोलोगे, उन नांगो सही सीख लो, नंगा बना देना चाहते हैं, मनिपूर में मेरी बेहन बेटियों को नंगा घुमा रहे हैं, और जब मुसलिम को घुमाया गया था, कहां गुजरात में, जिसको गोधरा कांड हुआ, उसमें जला दिया गया, आप लोग और हम लोग समझ नहीं रहे, कब समझो बहुजन को अभी ये दिखाई दे रहा हैं, कि हिंदू, हिंदू, मुसलिम, मुसलिम, अभी उन्हें दिखाई नहीं दे रहा बाबा साब को भी धोका दे रहे हैं, और जो 131 सांसाद विदायक आज हैं ना, वो लोग ही लालच में आ करके अपने हमारे बार्त समविधान की कसम खा करके धोका दे रहें बाबा साब को भी, पूरे देश को धोका दे रहे हैं, मैं तो ये कहता हूँ, बहुजनों निकलो मकानों से, जंग लडो इन बेइमानों से, और इन पर जहां भी मिले ये सांसद अपने भी लालची, इन पर भी लठ पर सादो, अरे निकल रहे ह पर देखो कितनी पब्लिक आई हुई है मेरी बेहन बेटियां कितनी आई है सब लोग जागरती ला रहे हैं और जोंचे यह 131 बैटेना उनके गुलाम बन करके इन लोगों को समझ में नहीं आ है कि आज तुम मलाई खा रहे हो कल तुमारा भी नंबर आएगा तब पता चलेगा समीधान पर किसी एंपी नहीं नहीं बोला तो वह गुलाम है ना हम उसी के लिए तो कह रहे हैं कि पाल्टी बाजी छोड़ो और इंसानियत और मानावता पर आजाओ बाबा साब का जो मिशन है उसके उपर आजाओ नहीं तो जुत्ते तुमारे उपर भी बरसेंगे आज हमारी बारी है तो बैटा कलकु तुमारी भी बारी होगी आज तुम मलाई मार रहे हो कलकुत्ते की तरह तुम भी मारे जाओगे क्या सम्मान दे रहा है जब पावर नहीं है तो सम्मान को चाटोगे क्या अरे जब तुमारे पास में मैंने कहा दिया आई आई पत्रकार बाओ आजाओ मेरे साथ बैटो और मैं तुम्हें प्र जूते मारूं तुम्हें खर्चा भी ना दू तो फिर क्या करोगे तुम तेल नहीं है और पूंजी पती आज बिसो पच्छिस सो पचास सो यह भाग गई यहां से उनके उपर कोई एक्षन नहीं है आज आर्डी एक्स ऐसे ही आ जाता है काश्मीर में पुल्वामा कांड देखा है उसके कोई जांच नहीं है आज यदि जराशा एस्टी एस्टी ओबीसी क उनके लिए कानून बन जाता है उनके लिए सम्विदान याद आता है और यदि सरवन काश्ट का ब्रह्मन बनिया कोई पकड़ा जाए तो उनको रातो रात बदल दिया जाता है उनको जो बहु बली बता दिया जाता है कब सुधरोगे तुम मीडिया वाले सुधर जाओ सच पर आजाओ देश को तुम लोग बचालो बचवा दो नहीं तो तुम्हारा भी नंबर है कल किसके साथ जाएगा बहुजन मायावती जी जो है वो तो माया की गुलाम है उसके हाथ में तो माया पढ़ गई है वो तो उसके उपर जैसे नाग है वो वैसे बैठ गई है और वह च बनी थी अरे यार मैं कह रहा हूं कि इसी से बनी थी वरना तुम पहीं कहीं की नहीं रहोगी समझे इसी लिए वापास आजाओ वापास आजाओ तभी होगा अरे बहुजन समाच जो है कल अपनी बात कहने योग्या नहीं रहेगा ने हमेशे साथी दिया है आप भी उनकी बात के लिए खड़े हो जाओ तभी कुछ होगा वर्ना कुछ निहोगा तो सारे बेतर हैं जो बहुजनों की मना कर दिया कि मेरी पूजा मत करना मेरे विचारों को मानना तो तब जा करके होगा पाखंडी मत बनो आप जाग जाओ